पैरामीशियम जो हुआ करता है, देखिए इसके बारे में आपको बता रहे हैं। पैरामीशियम जो हुआ करता है इसको स्लीपर एनिमालिक्यूल्स कहते हैं और ये प्रोटोजोआ फाइलम का एनिमल है जिसे की बारे में हिल ने खोज किया था। सीलिएटा ही क्लास के अंतर्गत बैलेंटेडियम होता है जो लार्ज इंटेस्टाइन में होता है और बैलेंटेडियस डिजीज फैलाता है जिसको डायरिया रोग भी हम लोग कह सकते हैं। ओपेलाइना जो हुआ करता है ये मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है जान लीजिए। ये सीलिएटा ही क्लास का है। अगर पूछा जाए कि मल्टी न्यूक्लिएटेड कौन होता है, और ये रेक्टल कमिसेशनल हुआ करता है किसमें, फ्रॉग में पाया जाता है और प्लस जीरो का ये हुआ करता है। और वर्टिसिएला जो होता है इसको बेल मालिक्यूल कहते हैं, ये भी प्रोटोजोआ के सीलिएटा क्लास के अंतर्गत रखा गया है जिसका शेप बेल की तरह हुआ करता है। आप देखिए पैरामीशियम के बारे में थोड़ा सा क्या किया गया है, आपको जानकारी दी गई है। पैरामीशियम की जो खोज किया था हिल ने किया था। ये फ्री लिविंग हुआ करता है, स्लीपर के आकार का हुआ करता है, इसलिए इसको स्लीपर एनिमालिक्यूल्स कहते हैं। इसकी बॉडी के चारों तरफ क्या हुआ करता है, पेलिकल जो हुआ करता है उसका एक आवरण होता है। लोकोमोटरी आर्गन जो हुआ करता है वो सीलिया हुआ करता है जिसकी सहायता से ये गति करता है। पैरामीशियम को पैरामीशियम कार्डेटम इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके पिछले सिरे पे जो हुआ करता है वो सीलिया जो होता है टफ्ट के रूप में पाया जाता है। और कार्डम का मतलब ही होता है कि पृष्ठ होता है जहाँ पे भी। और इसमें देखिए पेलिकल के जस्ट नीचे जो होती है वो ट्राइकोसिस्ट पाई जाती है, इसमें जो ऑफेंस और डिफेंस का काम करती है। और ऑस्मो रेगुलेशन के लिए इसमें क्या हुआ करती हैं, दो प्रकार की वैक्यूल्स पाई जाती हैं। एक एंटीरियर कंट्रैक्टाइल वैक्यूल होती है और दूसरी जो होती है पोस्टीरियर कंट्रैक्टाइल वैक्यूल होती है। पोस्टीरियर वाली ज़्यादा फास्टर हुआ करती है इन कंपेरिजन टू द जो लोअर हुआ करती है। तो ये आप लोग ध्यान दीजिए, दो न्यूक्लियस होता है इसमें, एक मैक्रो न्यूक्लियस होता है, एक माइक्रो न्यूक्लियस होता है। साइटोसोम्स आप लोग देख ही रहे हैं अच्छी तरीके से। तो इतनी चीज़ें जान लीजिए इसके स्ट्रक्चर से रिलेटिव हैं। बाकी और अगर आप जानकारी करना चाहते हैं तो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में इसकी और जानकारी देंगे पैरामीशियम। और आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।